हेलो प्यारे बच्चों कैसे हैं आप सभी उमीद है कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और इन वर्कशीट को बहुत ज़ादा इंज्वाई करके आप इन्हें सॉल्व कर रहे होंगे चलिए आज की वर्कशीट में आज की विडियो में हम डिसकस करेंगे क्लास 3 की वर्कशीट नमबर 75 जो की 21 सितंबर 2021 की वर्कशीट है और आज का सब्जेक्ट है बच्चों मैथमेटिक्स याने की गणित यहां आप अपना नाम लिखेंगे और यहां आप अपनी टीचर का न यह दो चित्र बना रखे हैं आपको बताना है कि चित्र एक और चित्र दो को अगर कमपैर करें तो क्या-क्या गलतियां हुई है चित्र दो में आपको कम से कम चार गलतियां यहां पे ढूड़नी है तो चलिए देखते हैं पहली गलती तो यहां पे बना है चित्र एक में ज जबकि यहाँ पे नहीं है और चौती गलती हम ये देख सकते हैं कि ये जो एनिमल है इसका पैर यहाँ हमें नजर नहीं आ रहा है जबकि यहाँ पे वो पूरा पैर हमें नजर आ रहा है ठीक है तो इस तरीके से चित्र पहली तो हमने हल कर ली अब आगे हम देखेंगे पार्क की पगदंडी दो बहुत दिनों तक ललित ने पगदंडी की टाइलों पर चलागे लगा कर खूब मज़े किये एक दिन तेज बारिश होने के कारण वह पार्क में खेलने नहीं गया तो उसने सोचा कि क्यों ना मैं अपनी कॉपी में चलागे लगाऊं तो हुआ क्या कि जैसे आपने पिछली वॉक्षीट में समझा था कि ललित ने काफी सारी जो पार्क में टाइल्स लगी थी उन पे नमबर लिखे थे तो उसने कूद कूद कर कुछ टाइल्स तक वो पहुँचा था अब क्या किया है उसने इन टाइल्स को अपनी कॉपी में ही बना लिया है ठीक है अब कैसे बनाया है चलो वो समझते हैं चौबिस नमबर तक पहुँचने के लिए ललित ने एक बार में तीन संख्याओं की चलांग बनाई और फिर एक बार में चार संख्याओं की चलांग बनाई आप भी बताए कि तीन और चार संख्याओं की कितनी कितनी चलांगे लगाने पर आप चौबिस तक पहुचेंगे तो देखो ललित ने यहाँ पर क्या किया है तीन तीन के चलांगे बनाई है तो पहले वो एक बार चलांग लगाएगा तो पहुचेंगा तीन पर फिर एक बार और लगाएगा तो किस पहुचेंगा छे पर फिर एक बार और वो जंप करेगा तो अब पहुच जाएगा नौ पर फिर एक बार और जंप करेगा तो फिर वो पहुच जाएगा 12 पे फिर एक बार और जंप करेगा तो अब पहुंच जाएगा 15 पे फिर एक बार और जंप करने पहुंचेगा 18 पे फिर एक बार और जंप करेगा तो वो पहुंच जाएगा किस पे 21 पे और फिर एक बार और जंप करेगा तो पहुंच जाएगा 24 पे तो इसका मतलब 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 कुल मिला के 8 बार 3 संख्याओं की चलांग लगानी पड़ेगी तब जाके वो 24 पे पहुँचेगा ठीक है? अब हम देखेंगे 4 संख्याओं वाली चलांग एक बार चलांग लगाने पहुँचा 4 पे एक बार और लगाएगा पहुचेगा 8 पे एक बार और 12 पे फिर एक बार और लगाएगा पहुचेगा 16 पे फिर एक बार और लगाएगा पहुचेगा 20 पे फिर एक बार और लगाएगा तो पहुचेगा 24 पे तो कितनी चलांगे हुई? 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो हम यहां लिखेंगे छे बार चार संख्याओं की चलांग यानि कि वो 24 पे पहुँच जाएगा ठीक है अब देखते हैं आगे अब आगे देखिए हमसे कहा है कि अब आप अपनी कॉपी में पांच संख्याओं की चलांग लगाकर 40 तक पहुँचिए आपने कितनी बार चलांग लगाई वो आपको यहां लिखना है कितनी बार चलांग लगाई चलो देखते हैं मालो यह हम लाइन बनाते हैं यह है 0 और यहां पे है 40 और हमें कितने कि 5 पांच संख्याओं की चलांग लगानी है तो हम एक बार लगाएंगे चलांग 5 पर पहुँचेंगे, दूसरी बार लगाएंगे 10 पर पहुँचेंगे, तीसरी बार 15 पर, चौती बार 20 पर, उसके बाद 25 पर, उसके बाद 30 पर, फिर 35 पर और उसके बार 40 पर तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 इसका मतलब टोटल हमने 8 बार चलांगे लगाई है अब इसको अगर हम लिखेंगे अपनी कॉपी में तो किस तरह लिखेंगे? एक बार 5 संक्याओं की चलांग लगाने पे हम पहुचेंगे 5 पे दो बार 5 संक्याओं की चलांग लगाएंगे तो हम पहुचेंगे 10 पे और अगर हम 3 बार 5 संक्याओं की चलांग लगाते हैं तो हम पहुच जाएंगे 15 पे अब यहाँ पे देखो हम एक चीज कर सकते हैं कि हम यहाँ पे बार बार ये बार बार लिख रहे हैं इसके जगे हम ये लिख सकते हैं, एक गुडा में 5 बराबर 5, इसके जगे हम क्या लिख सकते हैं, 2 गुडा 5 बराबर 10, इसके जगे हम क्या लिख सकते हैं, 3 गुडा 5 बराबर 15, सेम ऐसे ही अगर हम 5 चलागे लगाते हैं, 5 संख्याओं की तो 5 गुडा 5 आ जाएगा 25, और इसे ही 7 चलांगे हम लगाते हैं, यानि 7 चलांगे लगाते हैं, 5 चलांगे की तो कि ये कितना आ जाएगा? 35, उसकी बाद 8 अगर हम चलांगे लगाएं, 8 बार हम चलांगे लगाएं, 5 संख्या की तो ये कितना आ जाएगा? 40, इसका मतलब 40 तक पहुचने के लिए हमें 5 चलां ठीक है अब इसके बाद हमें क्या कहा है कि इसी तरह से नीचे दिए गए प्रश्णों को पूरा कीजिए हम किस संख्या को तीन से गुणा करें तो 30 आ जाएगा तो हम जानते हैं कि 10 एकम 10 10 दुने 20 और 10 तियां 30 होता है यानि अगर हम 10 को 3 से गुणा करेंगे तो आंसर आ जा तो हम क्या करेंगे 4 का पहाड़ा पढ़ना शुरू करेंगे 4 एकम 4, 4 दुने 8, 4 दियां 12, 4 चौक 16, 4 पंजे 20, 4 चिक 24 और 4 सते 28 इसका मतलब यहां पर आ जाएगा 7 7 अब हमें क्या करना है कि 5 को एक ऐसी संख्या से गुणा करना है कि आंसर आ जाए 45 यानि 45 तो वो कौन से संख्या होगी चलो 5 का पहाड़ा फिर से हम पढ़ेंगे 5 एकम 5, 5 दुने 10, 5 तियां 15, 5 चौक 20, 5 पंजे 25, 5 चिक 30, 5 सते 35, 5 अठे 40, 5 निम 45 और यहां 45 ही है यानि 5 को अगर 9 से गुणा की आ जाए तो 45 आ जाएगा यानि इस बॉक्स में जो संख्या आएगी वो है 9 ठीक है अगला है हमें दो को एक ऐसी संख्या से गुणा करना है जिससे 16 आ जाए तो दो का पहाड़ा हम कितनी बार पढ़ें के 16 आए तो हमें पता है 2, 8, 16 होता है तो यहां पे हम लिख देंगे 8 तो यह थी आज की हमारी मैट्स की वोक्षीट अब आपके पेरेंस के लिए आपे सुझाओ है कि बच्चों के साथ मिलकर ऐसे जानवरों की सूची बनाईए जो कूद सकते हैं तो आप और आपके पेरेंस मिलकर यह सूची बनाएंगे ठीक है और अगर आपको यह वोक्षीट बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी होगी और अगर आपको यह वीडिय आई है तो इसको लाइक करें अपने फ्रेंज के साथ शेयर करें और इस चैनल पर सब्सक्राइब कर लें थैंक यू